नमस्कार दोस्तों, crime tak में आपका स्वागत है। कानूनी कहानी में मैं पूनम शर्मा फिर आपके साथ हाजिर हूँ। कैमरे के पीछे मेरे साथ हैं अजय ठाकुर। आज की कानूनी कहानी में बात करेंगे कि सचिन वाझे जो आरोपी है एंटीलिया केस में, उसको कितनी सज़ा हो सकती है और एनआईए ने किन किन धाराओं में उसके खिलाफ मामला दर्ज किया है। लेकिन उससे पहले आपको बताती हूँ आज की कोर्ट की बड़ी खबरें। सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई है जिसमें कहा गया है कि चुनाव लड़ते वक्त जो ईवीएम मशीन होती हैं उसमें उम्मीदवार का नाम होना चाहिए, उसका उम्र कितनी है, शैक्षिक योग्यता कितनी है, लेकिन राजनीतिक दल कौन सा है उसका वो हटाया जाना चाहिए। आज संक्षिप्त सुनवाई हुई इस मामले में और कोर्ट ने पूछा कि राजनीतिक दल का नाम अगर हटा दिया जाता है तो उससे क्या फ़ायदा होगा। तो याचिकाकर्ता जो हैं अश्विनी कुमार उपाध्याय, जो बीजेपी के प्रवक्ता भी हैं और पेशे से वकील हैं, उन्होंने बताया कि राजनीति में भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और इसको कम करने के लिए और ईमानदार जो प्रत्याशी हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा चुनाव लड़ें, उसके लिए ये ज़रूरी है कि जो पार्टी है उसका नाम नहीं आना चाहिए। दूसरी खबर जो है वो भी सुप्रीम कोर्ट से ही है। सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका लगाई गई है जिसमें कहा गया है कि केंद्र सरकार की तरफ से जो बिल पास किए गए हैं उन पर विरोध प्रस्ताव जो है वो अलग-अलग राज्यों की विधानसभा नहीं पास कर सकती हैं। खासतौर से कहा गया है कि जैसे सीएए है या कृषि कानून से जुड़े हुए बिल हैं, उसमें विधानसभा जो है वो विरोध में जो प्रस्ताव पास कर रही हैं वो नहीं पास किए जाने चाहिए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने आज इस मामले की सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता को कहा कि वो अपनी तैयारी कुछ और करके आए इस मामले में और हम नहीं चाहते कि समस्या घटने के बजाय इसमें और बढ़ जाए। और कुल मिलाकर केंद्र के पास जो अपनी शक्तियां हैं और जो राज्यों के पास अपनी शक्तियां हैं वो उनका पूरा इस्तेमाल करने का हक रखते हैं, लेकिन केंद्र सरकार की तरफ से इस तरह का जो बिल पास हो चुके हैं उस पर विधानसभा जो है उनको विरोध प्रस्ताव पास करने का अधिकार है या नहीं, उसको चुनौती दी गई है। तो बहरहाल सुनवाई अभी टल गई है। याचिकाकर्ता को कहा है कोर्ट ने कि कुछ और आप अपनी तैयारी करिए, इसमें कुछ और संविधान में क्या तमाम चीज़ें हैं उनको खंगालिए और उसके बाद दोबारा हमारे पास आइए। तो ये तो थी कोर्ट की आज की खबरें। अब बात करते हैं सचिन वाझे को लेकर। सचिन वाझे मुंबई पुलिस में इंस्पेक्टर, और आप सोचिए कि 20 दिन पहले तक इस व्यक्ति को जानने वाले लोगों की संख्या शायद उंगलियों पर गिन, गिने जाने वाले लोगों जितनी ही थी, लेकिन आज पूरे देश को सचिन वाझे का नाम पता है और कारण भी सबको आपको पता है कि एंटीलिया केस में आरोपी है, एनआईए ने इस मामले में उसको गिरफ्तार किया है और न सिर्फ गिरफ्तार किया है बल्कि एनआईए की जांच जो चल रही है उसमें लगातार हर रोज़ नए खुलासे हो रहे हैं और जो शिकंजा है वो सचिन वाझे पर लगातार और कसता जा रहा है। अब लगातार इस बात में कहीं ना कहीं और सबूत एनआईए को मिलते जा रहे हैं कि जो पूरी साजिश थी जेलेटिन को कार में रखकर अंबानी के घर के सामने रखने की, उसमें पूरी तौर से सचिन वाझे का हाथ था। लेकिन अभी भी मनसुख हिरानी की हत्या को लेकर एनआईए जांच कर रही है और उसमें ये भी देखना होगा कि आ, सचिन वाझे का किस तरह का इस मामले में रोल रहा। बहरहाल अभी 25 मार्च तक के लिए एनआईए की कस्टडी में है सचिन वाझे, यानी कि एनआईए के पास अभी भी कई दिन का वक्त है इस मामले में न सिर्फ जांच करने के लिए बल्कि सचिन वाझे से पूछताछ करने के लिए। सचिन वाझे पर जो एफआईआर एनआईए की तरफ से दर्ज हुई है वो किन किन धाराओं में हुई है और उसमें कितनी सज़ा हो सकती है, उस पर मैं थोड़ा आज आपको बताने जा रही हूँ। सचिन वाझे पर जो तेरह मार्च को एनआईए ने एफआईआर दर्ज की है, उसमें आईपीसी की धारा दो सौ छियासी के तहत मामला दर्ज किया गया है, चार सौ पैंसठ के तहत मामला दर्ज किया गया है और साथ ही चार सौ तिहत्तर और पाँच सौ छः ये जो आईपीसी हैं की धारा ये एफआईआर में लगाई गई है। साथ ही आपराधिक साजिश के लिए 120 बी भी लगाई गई है। इनमें जो सज़ा का प्रावधान है, ये धाराएं किस लिए लगाई गई हैं और उसमें क्या सज़ा का प्रावधान है वो थोड़ा मैं आपको बता देती हूँ। आईपीसी की धारा जो दो सौ छियासी जो लगाई गई है वो तब लगाई जाती है जब आप किसी एक्सप्लोसिव का इस्तेमाल बेहद लापरवाही के साथ कर रहे होते हैं। इसके अलावा जो दो और धाराएं लगाई हैं चार सौ पैंसठ और चार सौ तिहत्तर, ये इसलिए लगाई गई हैं क्योंकि आपने देखा होगा कि जिस गाड़ी का इस्तेमाल किया गया उस पर भी नकली नेम प्लेट लगाई गई थी, तो इसमें भी दो साल तक की सज़ा का प्रावधान है और साथ में पाँच सौ छः लगाई गई है, यानी धमकी देना। एक लेटर भी मिला था उस गाड़ी से जिसमें अंबानी परिवार को धमकी दी गई थी और कहा गया था कि ये तो सिर्फ अभी फ़िलहाल दिखाने के लिए तमाम चीज़ें की गई हैं, इससे ज़्यादा भी कुछ हो सकता है। तो ये जो धमकी देने का मामला है इसमें भी सात साल तक की सज़ा का प्रावधान है। 120 बी जो लगाई गई है, यानी आपराधिक साजिश रचने का जो मामला लगाया गया है, उसमें सज़ा होती है बाकी और अपराध किस तरह का है उसको लेकर। जैसे मनसुख हिरानी की हत्या का मामला यानी 302 में अभी सचिन वाझे पर एफआईआर दर्ज नहीं हुई है। अगर एफआईआर 302 में भी दर्ज हो जाती है तो निश्चित रूप से फिर वन ट्वेंटी बी में उम्र कैद तक की सज़ा का प्रावधान है। लेकिन अगर जो फिलहाल धाराएं इसमें लगाई गई हैं उनके साथ देखें तो सात साल तक की सज़ा हो सकती है। लेकिन आईपीसी की इन्हीं धाराओं में सिर्फ एफआईआर दर्ज नहीं की गई है एनआईए की तरफ से, बल्कि एक्सप्लोसिव जो एक्ट है आ, उसके तहत भी मामला दर्ज किया गया है और एक्सप्लोसिव सब्सटेंस एक्ट के तहत आ, जो सेक्शन फोर है उसके तहत मामला दर्ज किया गया है और वो बहुत भारी पड़ सकता है सचिन वाझे पर, क्योंकि इसमें सज़ा का प्रावधान तो है ही, कड़े कानून हैं और इस तरह से आप खासतौर से जिस तरह से जेलेटिन की छड़ें रखी गई, तो एक तो इस तरह की सामग्री को गलत काम के लिए कहीं से इकट्ठा करना और दूसरा किसी ऐसी जगह पर रखना जिससे लोगों का लोगों की जान को नुकसान हो सकता था, उनकी जान जा सकती थी, या फिर जो बिल्डिंग्स हैं जिसमें लोग रह रहे हैं उसको नुकसान हो सकता है। तो इसमें सज़ा का जो प्रावधान है वो सात साल से लेकर उम्र कैद तक का है और ये काफ़ी भारी पड़ सकता है सचिन वाझे पर। और ये साफ हो चुका है कि जिस तरह से नागपुर से उसने जेलेटिन खरीदा था और भी तमाम कड़ियाँ जो जुड़ती चली गई हैं, उसमें एनआईए की जो जांच है वो पुख्ता रहती है और कोर्ट में एनआईए पूरी तरह से ये प्रूव कर पाती है कि सारी जो साजिश थी वो सचिन वाझे की तरफ से रची गई थी, तो एक्सप्लोसिव एक्ट के तहत उसको उम्र कैद की सज़ा हो सकती है। लेकिन अभी भी मनसुख हिरेन जो हैं उनकी मौत का मामला जो है वो भी साथ-साथ चल रहा है, उसकी भी जांच हो रही है और उसमें ख़ास तौर से देखना ये ज़रूरी है कि पूरा जो रोल है सचिन वाझे का, उस उसमें क्या भूमिका है, क्या सीधे उन्होंने हत्या की है मनसुख की या फिर कुछ और लोग भी शामिल थे, जो लोग और शामिल थे क्या वो पुलिस डिपार्टमेंट से ही थे या बाहर से सचिन वाझे ने कुछ लोगों की मदद ली। ये जो तमाम चीज़ें हैं अगर वो निकल के सामने आती हैं एनआईए की जांच में तो निश्चित रूप से फिर इस मामले में आईपीसी की धारा 302 भी जो है वो लग जाएगी सचिन वाझे पर और ऐसी सूरत में उसको उम्र कैद से लेकर और फांसी तक की सज़ा हो सकती है। निश्चित रूप से आम व्यक्ति अगर कोई अपराध करता है तो कोर्ट उसको सज़ा देती है, लेकिन अगर पुलिसकर्मी इस तरह के अपराध कोई कर रहा है, ख़ास तौर से किसी की हत्या कर रहा है, तो इस मामले को बहुत गंभीरता से कोर्ट लेती है, क्योंकि पुलिस का काम आम लोगों को प्रोटेक्शन देने का होता है और वही पुलिस या पुलिसकर्मी कोई अगर किसी की हत्या करता हुआ पाया जा रहा है और जांच में उसके खिलाफ ठोस सबूत मिल रहे हैं तो फिर कोर्ट जो है इस तरह के मामलों में अधिकतम सज़ा देता है। तो अगर ऐसी स्थिति में देखें तो सचिन वाझे को मैक्सिमम पनिशमेंट जो है वो फांसी तक की हो सकती है। लेकिन अभी केस की शुरुआत हुई है, एनआईए भी जांच कर रहा है लगातार। मुमकिन है कि 25 मार्च के बाद फिर आगे भी इस मामले में सचिन वाझे से एजेंसीज पूछताछ करें और कुछ और चीज़ें, कुछ और नाम इसमें निकल के आएँ। लेकिन फ़िलहाल की स्थिति जो है उसमें अगर कुछ और नाम भी निकल के सामने आते हैं तो भी सचिन वाझे के खिलाफ जो एफआईआर दर्ज हुई है और जिस तरह के सबूत मिल रहे हैं उसकी सज़ा कम नहीं होगी, उसकी सज़ा उसे उतनी ही मिलेगी। और फिलहाल जो एफआईआर जैसे मैंने बताया एक्सप्लोसिव एक्ट में है या आईपीसी की जिन धाराओं में दर्ज की गई है उसमें भी अगर अपराध साबित होता है तो उम्र कैद की सज़ा कम से कम सचिन वाझे को इस मामले में होगी ही होगी। तो वीकेंड है, अच्छे से मनाइए इसको। और आज की कानूनी कहानी में इतना ही। सोमवार में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।